हेलो हाय एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Pariksha पथ पे और मैं हूं आप सबके सामने नमू मलिक। उम्मीद है कि आप जितना भी परिवार है मुझे जानते होंगे, ठीक है। और बहुत जल्दी जल्दी, मतलब मुझे उम्मीद नहीं था इतनी तेज़ी से अपना ये परिवार जो है ये बढ़ रहा है। इस पथ पर चलने वाले मेरे साथ बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो धीरे धीरे जुड़ रहे हैं और उम्मीद करती हूँ बच्चा कि आप जिस भी एम के लिए ये इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हो वो आपका जल्दी से पूरा हो, आप अपने घर वालों को ये खुशी दे सके कि हाँ माँ या पापा मेरी जॉब लग गई है, ठीक है, क्योंकि वो खुशी ना उनके लिए देखने लायक होगी, वो खुशी का पल। तो चलिए आज के अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा लंबी इसको नहीं रखेंगे, बस एक जानकारी आपको मुझे देनी है जो मुझे लगता है बच्चा कि हमें एज अ इंडियन पता होनी चाहिए कि हमारे भारत को तोड़ने के लिए आज के टाइम पर कितने लोग कहाँ बैठकर क्या साजिशें जो है बुनते हैं, ठीक है। आपने अभी आ, कल एक शॉर्ट्स में मैंने आपको बताया भी था कि मणिपुर को अलग करने के लिए भारत से 1960s के दशक से ही बहुत सारे ग्रुप जो है वो आपके बनाए गए थे, ठीक है। उनमें से एक जो सबसे बड़ा ग्रुप था उसने अपने हथियार यानी कि पीस अकॉर्ड साइन कर लिया है। तो कुछ को तो हम रास्ते पे ला रहे हैं जो हमारे इंडिया में रहकर ही आपका ये सारी गतिविधियां किया करते थे, ठीक है। बहुत टाइम से पिछले दो से तीन महीने से पिछले दो से तीन महीने में आपने देखी होगी न्यूज कि भारत के बाहर, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो कनाडा हो, चाहे वो आपका अमेरिका, तो खैर उसका अभी हम नहीं कह सकते, पाकिस्तान और कनाडा हम ये दो प्राइम एग्जांपल अभी रख सकते हैं कि जो भारत को तोड़ने की बात करते हैं, ठीक है, भारत के खिलाफ आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होते हैं, उनको लीड करते हैं, धीरे धीरे वो ऊपर वाले के पास नरक के दरवाजे पहुंचाए जा रहे हैं, ठीक है। आपने ये सुना होगा कि भैया पाकिस्तान में फलाना मर गया, कुछ टाइम पहले आपने निज्जर का सुना होगा कि भैया उसकी गोली मार के हत्या कर दी गई है कनाडा में, है ना। तो इनको मारा जा रहा है। अब अमेरिका की तरफ से, जो कि फाइव आई का पार्ट है, सबसे बड़ा पार्ट एक तरह से कह सकते हैं, निज्जर की हत्या के बाद कनाडा ने बहुत सारा रोष जो है अपना दिखाया था। पीछे जो आप ये तस्वीर देख रहे हो, ये मेरी तस्वीर है, ये है आपका गुरपतवंत सिंह पन्नू, ठीक है। ये बेसिकली क्या है कि ये भारत से भागा था, ठीक है, ये आपका कनाडा और अमेरिका, ठीक है, अभी के लिए अमेरिका में रहता है, ओके। इसका काम क्या था कि भारत में जो खालिस्तानी, ठीक है, खालिस्तान की मांग को लेकर लोग सड़कों पे उतरते हैं या फिर जो भी खालिस्तान की मांग करते हैं उनको जी भर के सपोर्ट करना, इसको सपोर्ट करने वाले पाकिस्तान और कैनेडियंस बहुत सारे हैं, तो इसके पास फंडिंग की कमी तो बिल्कुल नहीं है। तो ये वहां पर बैठकर, ठीक है, वहां बैठकर, ये पहले कनाडा गया था बच्चा, ध्यान रखना, वहां बैठकर ये भारत विरोधी गतिविधियां, आतंकवी आतंकवादी गतिविधियां करता है। आ, इसने अभी कुछ टाइम पहले एयर इंडिया को लेकर एक बात भी कही थी कि 19 नवंबर को फ्लाइट में मत बैठना, कुछ भी हो सकता है ये और वो।
ये सारी चीजें, ठीक है। तो ये इन चीजों में लगा हुआ था। और भारत जो है आज के टाइम पे वो एक अखंड भारत वाला सपना होता है ना, हम उसकी तरफ जा रहे हैं। हम नहीं चाहेंगे कि इस ग्रोथ में हमारे सामने ऐसे ऐसे लोग पृथ्वी पर जिंदा रहे, ठीक है। तो बच्चा यही खबर है। अमेरिका ने एक चेतावनी दी थी क्योंकि अमेरिका फाइव आई का पार्ट है और उनकी इंटेलिजेंस काफी हद तक बहुत सही जाती है बच्चा, है ना। वहां पर उन्होंने एक एडवाइजरी से जारी की थी भारत सरकार को कि भाई आप हमारी धरती पर, मतलब हमारे देश में, उनको ये तो पता है कि मरवा भारत के एजेंट ही रहे हैं, भारत सरकार ही रही है अपने विरोधियों को, है ना। बस उन्होंने एक एडवाइजरी ये जारी की थी कि आप हमारी धरती पर ये मत करना। क्यों की थी? क्योंकि ये काम तो वो भी कर चुके हैं बहुत बार, है ना, उनकी सीआईए, उनके, आ, उनकी एफबीआई, बस हमारी धरती पे मत करना, ठीक है। अब इसी में एक न्यूज ये आई है कि भारत के द्वारा, ठीक है, भारत के एजेंट्स के द्वारा जिनका नाम रिपोर्ट में सीसी वन लिखा गया है, अमेरिका में रह रहे एक शख्स, भारतीय ही था वो, निखिल गुप्ता, जो कि गुजरात का रहने वाला है। ये नाम बहुत जरूरी रहेगा बच्चा आपकी जानकारी के लिए। उसको हायर करते हैं, उसे कहते हैं कि आप हमारे लिए एक हिटमैन ढूंढिए, ठीक है, एक कहते हैं ना सुपारी किलर ढूंढिए, जो आपके कहने पर आप उसको पैसे देंगे और वो किसी भी आदमी की हत्या कर देगा बिना ये पूछे कि वो कौन है या नहीं है, ठीक है। निशाने पे कौन था? ये व्यक्ति जो कि खालिस्तान खालिस्तान चिल्लाता रहता है, ठीक है। तो इसको मरवाने के लिए इसकी सुपारी दी गई थी टीसी वन यहाँ भारत में बैठे एक एजेंट के थ्रू निखिल गुप्ता को। निखिल गुप्ता को बोला गया था कि आप एक हिटमैन हायर करिए इसको मरवाने के लिए। ये जून की घटना है बच्चा, ठीक है, ये तब से चली आ रही है। तो ऑब्वियसली अगर उसको एक टास्क दिया गया है, है ना, तो वो ऐसे एक व्यक्ति की क्या करता है, वो ऐसे एक व्यक्ति की तलाश शुरू करता है। धीरे धीरे तलाश में उसको एक लिंक मिलता है, उसको एक व्यक्ति मिल जाता है जो उसके कहने पर कुछ पैसों में, ठीक है, आ, कुछ आ, पैसे लेकर ये काम करने के लिए तैयार हो जाता है। बट यहीं पर छोटी सी गलती हो, जा, हो जाती है और मैं इसको चाहूं कहूंगी कि एक मतलब थोड़ा सा अगर सोच लेते तो शायद वो आज के टाइम पे बच जाते, ये गलती ना होती। उनमें से एक व्यक्ति कहीं ना कहीं अमेरिका की सरकार से जाकर मिला हुआ होता है, ठीक है, उनके लिए काम कर रहा होता है या उनसे किसी भी थ्रू जुड़ा हुआ होता है, ये रिपोर्ट में अभी नहीं बताया। अब अगर एक ऐसा आदमी, ठीक है, भारत के कहने पर, ठीक है, भारत के कहने पर निखिल गुप्ता ने, ठीक है, एक ऐसा हिटमैन ढूंढ लिया इसको मरवाने के लिए, ठीक है, पन्नू को मरवाने के लिए, जो अमेरिका की कहीं ना कहीं गवर्नमेंट से जुड़ा हुआ है।
वो ये बात, वो हिटमैन जो है ये बात एफबीआई, ठीक है, या फिर कहिए अमेरिका की गवर्नमेंट को बता देता है, वहां से एफबीआई इसमें कूद पड़ती है। ये सारा प्रोसेस चल रहा होता है, इनको भनक नहीं लगती। किसको नहीं लगती? निखिल गुप्ता को बिल्कुल भनक नहीं लगती। वो अपना सारा नाम एक तरह से पंद्रह हजार डॉलर के आसपास वो पेमेंट भी कर चुके थे और उन्होंने बोला था कि भाई जून से पहले पहले आपको पन्नू की हत्या जो है वो करनी होगी, जितना जल्दी आप इसे करेंगे हमारे लिए उतना ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो इन्हीं सब में बच्चा अब अमेरिका की गवर्नमेंट को पता है, ऑब्वियस सी बात है, ये, ये सारी चीजें वो इसी प्रोसेस को आगे बढ़ा रही है। तो यहीं पर जो है निखिल गुप्ता फंस जाते हैं। ये सारा मामला जो है कोर्ट में जाता है। अमेरिका ने एक भारतीय पर न्यूयॉर्क में, ठीक है, भारतीय मूल के एक अमेरिकी नागरिक की हत्या की साजिश का आरोप लगाया है। इस शख्स का नाम निखिल गुप्ता है, जिसे चेक रिपब्लिक में अरेस्ट कर लिया गया था बच्चा अगस्त के महीने में ही। आरोप में कहा गया है कि भारत में बैठे एक एजेंट जिसका नाम सी सी वन बताया है के कहने पर निखिल गुप्ता ने हत्या के लिए एक किलर की आपकी क्या की थी, एक तलाश शुरू की थी, जो निकला इवेंचुअली बाद में कहीं ना कहीं अमेरिका की गवर्नमेंट से जुड़ा हुआ, ठीक है। अब क्या हो सकता है इसमें आगे निखिल गुप्ता के लिए आगे का रास्ता, तो इसी में ही एक इससे पहले और जानकारी अमेरिका की सरकार से, ठीक है, आ, हमारे एनएसए अजीत डोभाल भी उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियों से मिले हैं, उनको भी ये सारी बातें जो है वो बताई गई है। भारत में ऑलरेडी एक क्या है ना कमेटी का गठन हो चुका है कि भाई इस मामले की जांच करिए, कैसे कैसे ये आपकी चीजें तब से लेकर यहां तक जो है वो पहुंची है, ठीक है। तो यहां पर अगर, अगर गुप्ता, ये निखिल गुप्ता की ही बात हो रही है, दोषी पाया जाता है तो उसको 20 साल की सजा, ठीक है, क्योंकि बच्चा किसी दूसरे देश की धरती पर एक इलीगल काम कर रहे हो। आगे आरोप है कि गुप्ता ने हत्या के लिए एक हजार डॉलर देने की बात कही थी, जिसमें से वो किश्त दे चुके थे पंद्रह हजार डॉलर की जून में। इसमें पंद्रह हजार डॉलर की एडवांस पेमेंट 9 जून 2023 को दी जा चुकी थी। जिस शख्स को इस काम के लिए हायर किया था वह अमेरिकन एजेंसी का खुफिया एजेंट निकला। बता दें कि गुप्ता को 30 जून 2023 को चेक रिपब्लिक प्रशासन ने पकड़ा था। यह काम अमेरिका के साथ उसकी द्विपक्षीय संधि के तहत किया गया था। गुप्ता को अमेरिका कब सौंपा जाएगा इसका फिलहाल आपका कोई जानकारी नहीं है। बता दें कि इस मामले में भारत सरकार भी अलर्ट मोड पर है। 18 नवंबर को एक हाई लेवल जांच कमे-, जांच कमेटी जो है वो आपकी इसको लेकर बनाई गई थी। अब इसमें आगे क्या होगा, निखिल गुप्ता को कैसे भारत एक तरह से कहिए छुड़ा पाएगा, क्या भारत का स्टांस इसमें रहने वाला है, अब ये देखने वाली बात होगी बच्चा। तो कुल मिलाकर पन्नू अभी भी जिंदा है, लेकिन उसका अंत तो नजदीक है, है ना, ये नहीं तो कोई और करेगा ये काम, बट उसका अंत नजदीक है। वो लोग जो भारत को तोड़ने की बात करते हैं इवेंचुअली उनको ऊपर जाना ही है, है ना। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, अगर ये पूरी खबर आपको समझ आई है तो इस क्लास को शेयर जरूर करना बच्चा। Thank you so much everyone, take care and bye bye.